नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Asclepius Ayurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में हम जानकारी देंगे आपको सफलता को पाने के लिए आपको क्या-क्या करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आज की डेट में हर व्यक्ति चाहता है कि मैं एक सफल व्यक्ति हूँ, लेकिन क्या आपको पता है इस सफलता को पाने के लिए कितनी कीमत चुकानी पड़ती है? बहुत ही हार्डवर्क करना पड़ता है, अपने आप को अपने अंदर से काफ़ी आपको मेंटेन रखना पड़ता है, एक डिसिप्लिन लाइफ जीनी पड़ती है, बहुत सारी आदतें जो है बैड हैबिट्स हैं उनको छोड़नी पड़ती है, अपना जो स्किल है अंदर का, जो भी सॉफ्ट स्किल है उन सबको डेवलप करना पड़ता है, जो भी कमियां हैं उनको साइड में रखकर आपको सोचना पड़ता है, समाज से थोड़ा सा हट के चलना पड़ता है, बहुत सारी चीज़ें सोचनी पड़ती है इस सफलता को पाने के लिए। तो मैं आज कुछ पॉइंट्स के ऊपर मैं बात करूंगा जिसे आप जानकर आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। आइए दोस्तों, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सफलता के इस सफ़र में हम एक दूसरे के साथ चलते हैं। आइए हम बात करें सफलता के ऊपर। दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अनंत और आज आप सेशन में देख रहे हैं सफलता के ऊपर बातें। सबसे पहले तो दोस्तों, सफलता को प्राप्त करने के लिए कोई भी वर्क, कोई भी फील्ड हो, किसी भी फील्ड में जब आपको सक्सेस पाना है तो सबसे पहले तो आपको Plan करना होगा। किसी भी वर्क को करने के लिए एक Plan बनाना होगा। जब तक आप Plan नहीं बनाइएगा, एक Plan, एक सिस्टम से नहीं चलिएगा, तब तक उस जगह पे पहुंचना, आपको पहुंच तो सकते हैं, हो सकता है पहुंच जाए, बट उस जगह पे सही से पहुंचना या जल्द से जल्द पहुंचना ये बहुत ही क्रिटिकल होता है। एक Plan बनाने के बाद एक सिस्टमेटिक तरीके से हम उस मंजिल को प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद दूसरी बात क्या आती है कि जब आपने Plan कर लिया तो उस Plan को, उस Plan पर आपको अडिग रहना पड़ता है। आपने Plan बनाया, अचानक Plan आपने ड्रॉप कर दिया, बार बार Plan बनाएंगे, बार बार Plan को ड्रॉप कर देंगे, ऐसे क्या होगा कि आप उस जगह तक नहीं पहुंच सकते हैं। तो सफलता पाने के लिए जितना ज़रूरी है Plan बनाना, उतना ही ज़रूरी है उस Plan पे स्टिक रहना, उस Plan पे अडिग रहना, टिके रहना। उसके बाद Plan तो आपने बना दिया, आपने कॉपी पे ड्रॉ भी कर लिया कि इस तरह से ये सिस्टम है, इस तरह से हमको फॉलो करना है, आगे का जो स्ट्रेटजी है मेरा इस तरह से है, मैं मुझे आगे बढ़ना है। बट आपका जो माइंड है उसको भी आपको बार-बार Plan को बताना होगा। भी आपने Plan बनाया, अब उस Plan को अपने दिमाग को बार-बार आपको समझाना होगा कि मैंने ये Plan बनाया है, इस Plan पे मुझे काम करना है। आपको बार-बार दोहराना है। इसके पीछे रीज़न है। एक्चुअली जो हमारा माइंड है इसमें एक आ, कह सकते हैं एक क्लॉक सिस्टम है, बहुत सारे सिस्टम है। क्लॉक सिस्टम इसलिए मैंने बोला कि जैसे मान लीजिए बहुत सारे लोग होते हैं जिन्हें कि सुबह जगने में बहुत ही दिक्कत होती है। यदि उनको कह दिया जाए कि आपको सुबह उठना है चार बजे या पाँच बजे, जो भी टाइमिंग है उस टाइम पे जगना है, बिना अलार्म लगाए हुए, तो बहुत सारे लोग तो अलार्म के साथ भी नहीं जग पाते हैं, लेकिन बिना अलार्म लगाए अगर उनको जगने को बोल दिया जाए तो नहीं जग पाते हैं। लेकिन ये पॉसिबल है। कैसे पॉसिबल है? तो आप रात को सोते समय अपने आप को, अपने दिमाग को बार बार ये बताइए कि मुझे सुबह चार बजे, अपना टाइमिंग फिक्स कर लीजिए, इतने बजे जगना है। ये बार बार दोहराइए दोस्तों, ये इसको विश्वास कीजिए, आज आप रात को जब सोइएगा तो इस चीज़ को ज़रूर दोहराइएगा। देखिएगा जितना टाइम आपने लगाया है, जिस जितने बजे का टाइम सेट किया आपने क्लॉक में, माइंड क्लॉक में, उतने बजे आप खुद ही उठ जाइएगा। तो इस चीज़ को आपको जो भी Plan आपने बनाया है उस Plan को अपने दिमाग को बताने की ज़रूरत है। बार बार दोहराइए, अपने माइंड सेट को माइंड सेट कीजिए और माइंड को बार बार बताइए कि मैंने ये Plan बनाया है, इस Plan पे वर्क करना है। उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट क्या है कि किसी भी वर्क को करने के लिए अंदर से एक्साइटमेंट चाहिए, तो वो एक्साइटमेंट आएगा कहाँ से? तो जो आपने Plan बनाया, किस लिए बनाया? तो Success के लिए। तो उस Success जो भी आपने एक टारगेट गोल जो आपने फिक्स किया, उस गोल को अचीव होने के बाद आपको कौन सी खुशी मिलने वाली है, उस खुशी का आपको कल्पना करना है, इमेजिन करना है। इमेजिन कीजिएगा तो आपके अंदर से एक्साइटमेंट आएगा और उस Plan पे, Plan वे से, सिस्टमेटिक तरीके से आपको आगे आप बढ़ते जाइएगा एक्साइटमेंट के साथ। तो दोस्तों ये कुछ टिप्स हैं जिससे कि हम Success को जल्दी से बहुत बेहतरीन तरीके से हम प्राप्त कर सकते हैं। और इसमें कुछ साइंटिफिक चीज़ भी है कि आप कोई भी Plan को अपने माइंड को बार-बार अपना माइंड सेट करते हो तो उस Plan को अचीव करने में आपको काफ़ी आसानी महसूस होगी। तो I hope दोस्तों आपको मेरे द्वारा दी गई Success tips के ऊपर जो जानकारी मैं दिया हूँ वो आपको अच्छा लगा होगा। दोस्तों वीडियो में कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपको ये जानकारी कैसे लगी। यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिएगा और जो दोस्त नया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों इसी तरह के नई जानकारी और नए अपडेट के साथ। धन्यवाद।